लिखतें श्री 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 एक सो आठ दुर्गा महोच्षो अब एक सो आठ के वारे में लोग नहीं जानतें एक सो आठ वो छोटे डोटे कुशेशन्स हैं जो जीवन यापन करने के लिए उस परभूने भेजे हैं ज्यान तो किसी के बाप कहनी जो गरहन करना चाहे ले ले पाओं बुजर्गों के दाबें हैं तो यह हुनर आया है तो क्या ठारा पुरान कौन कौन से है श्री विश्णू पुरान श्यू पुरान पदम पुरान इसकंद पुरान गनून पुरान भायू पुरान सूर्य पुरान अगनी पुरान ब्रम वैवर्थ पुरान लिंग यह सारह पुराण के नाव वेद भी और आप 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 मक्का होया है हम कभी हो आप कुछ कहना चाहते हैं आप प्रोग्राम में आप ही को सुनना चाहरता आप से जाधा सरल और आप से सरल चित तविक्ति कोई नहीं दिखा कैसा है समाज किसी ने अपना नाम रख लिया तो कहते हैं कि यह मेरे पिता जी से पूछ के नाम रखिए अपने पिता जी से पूछ के नाम क्यों रखा था मेरे पिता जी से पूछिए मेरे पिता जी से नाम पूछिए तब अपने पिताजी से बताई ये फिर वो पिताजी आपका नाम रखेंगे अरे भाया चतुरवेदी रखना था चतुरवेदी रखना था चॉरसिया रखना था चॉरसिया लेकिन मैं इस मिलना चतुरवेदी में हूना चॉरसिया में मुझे तो बताईए आपको क्या कहना है कि वहीं सुनना है कि बहुत धन्यवाद आपको कि सिर्फ प्रामैड के एक चोपाई सुना कि अपनी बात कतम कर आवात चुना भी तो रामैड की चोपाई राम चरित मानस आचारी जी मज़ा हा रहा है बिल्कुल बिल्कुल और क्या बिल्कुल चरॉसिया जी की बात द्यान लखिएगा बिल्कुल कोई भी कुछ प्रामै बगता बढ़ जोगी एक राम है घर घर लेता एक राम है दृसरत बेता एक राम है जगत पर चारा एक राम है जगसे नियारा जो जगसे नियारा है उसके कैमरे के नीचे हम लोग खड़े हैं हम सब के सारे कर्मों को देख रहा है हाँ अगर पान बेचते तो सो रसिया जरूरत लाहा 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 पर यह दंग मारती है और यह चंद्रमा और मंगल पर जा रहे हैं यह वहाँ पर पूछ रहे हैं कि यह रख लीजिए वह रख लीजिए पिता जी ने रखा था अगर यह होते तो इनीज़ रखवा लेता है अब तो आप पानी पियो और यह क्या काल सुनते जाओ चलिए बहुत धन है उनका मश्वरा सरांखों पर सोचेंगे पुनर जम तो होगी आप तो पंक्ति पर आओ रामा ही के वाल प्रेव प्रेव प्यारा एक शब्द के बारे में कहना चाहते हैं सिर्फ एक शब्द है नमाज वह सभी लोग जानते हैं मुस्लिम कर्णिटी के लोग नमाज पढ़ते हैं यह निवेदन करना चाहता हूं कि यह शब्द नमाज भाशा कौन सी है इंगलिश है कि उर्दू है कि अर्भी है कि क्या है यह भाशा कौन सी है अगर चोरसिया जी बता दे तो उनका अभिनंदन है बहुत चंदर आज तो अबने लगता भी Escape the आपक लग ज़िए रहें अं है यह यह लघ्णा हो मैं जानता है अगो प्रहमन को अपर आप ने चोड़ी दी बात वहार शब्दे नमाज एक शब्दे और यह प्योड़ संस्क्रिट का शब्द है उर्दू में इबादत हिंदी में पूजा अर्चना उपासना इंग्लिश में प्रेयर और संस्कृत में नमाज क्यों? इसको संडी भी स्षेद कीजिए नमब धन अज नमब नमन करना प्रगाम करना, दंडवत करना सजदा करना, जुग जाना समर्पड हो जाना, समर्पित कर देना जैजे कार करना, चरणों में पढ़ जाना दाराशाई होना नत्मस्च को ना सरेंडर हो जाना उस प्रभू के चरणों में इस तुपर कंप्यूटर को रख देना कि है प्रभू तुहीं सबसे बड़ा है और तूने इस मनुष्ट को बनाया है इसका विश्कारक तुई है तेरे चरणों में हम समर्पत है इसलिए आज अ को नमन करना और यह हुआ नमाज एक मिन मेरे मेरे माथ थे थोड़ा हाथ रखेंगे आपको मालिक खोब अच्छा रखे और आप ये जो दृष्टी है प्रभू ये दृष्टी का एक चौथाई का चौथाई हिस्ता पांडे जी की तरफ नहीं आपी की तरफ जाओंगा नहीं सब को में आजी जिकी आणागाना एक है अरौ से आराम और उसमें भेध मत करिए कि तुमने नाम ये क्यों रखा हो नाम रख लो ये नाम रख लो बयत ना करना है आपने कहां कि अठारा पुरान 4-6-7-8-8-1-108 उपनिशत जब बैनल लगते हैं दुरगाजी के महोसों का लिखते हैं शरी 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 108 दुरगाज महोसों अब 108 के वारे में लोग नहीं जानते एकसाइट वो छोटे ठोटे कुशेशन कुटेशन से हैं जो जीवन यापन करने के लिए उस पर्वुने भेजे हैं। भो 108 पूरांन कभी है, पूरांन कभी है लेकर आपने आप में कहां धारा पूरां के नाम आपको पता हैं और वेद भी पता हैं सब पता है। उपर वाले की किरपा है यह लोग की सेवा की ते था मिला है। ज्ञान तो किसी के बाप का है नहीं, जो ग्रहण करना चाहे ले ले, पाओं बुजर्गों के दाबें हैं तो ये हुनर आया है, शेक सही कहा अपने, मैंने सही कहा चाहिए, तो क्या धारप पुरान कोण कोण से है शिरी विश्णु पुरान, शिव पुरान, पदम पुरान, गनुन पुराण भायू पुराण सूर्य पुराण अगनी पुराण ब्रम वैवर्थ पुराण लिंग पुराण बामन पुराण उत्तर भूशन पुराण काग भुशंड पुराण हरिवन्ष पुराण तेवी भगवत पुराण भास पुराण भविष्ट पुराण मतस पुर जहां इश्वर का घर है वहां तीन प्रोग्राम वे वेद और कुरान के साथ क्यों ऐसा क्यों आपका रुजहान उदर कैसे गया यह लगा कि नहीं पूरी दुनिया की जो तमाम सारे इल्म हैं तमाम सारे रिलिजिन हैं उनको समझना चाहिए सीखना चाहिए यह हमारे दोस्ति में इनका रुजहान ऐसी था हाँ यह ऐसी थे तो नमाज पढ़ाते थे आलमे दीन है यह यह अल्ला के बहुत ही समझे नेक बंदे हैं यह लेकिन आपका रुजहान इस तरफ गया हाँ गया इसलिए कि मैं जवाश्वी क्लास में था तो उसमें अनिमार संस्कृत भी हिंदी समाना अंतर थे वैसी चोटिया वैसी उनका कुर्ता वैसी धोती और हम बदकिस्मती से टोपी लगाते थे तो आगई बैठते थे अब पंडी जी आ उन्हें कहां भई मौला ना जराब पढ़ो तमने का गुरु जी कौन सा चेप्टर पढ़े करने का धूर कट मुनी निकालो तो पंड़ा उल्टा चोटी जी किताब थी अनिमारी संस्कृत उसमें लिखा था शुरू में एक किस्मिन बने धूर कटा नामा एक हमनी आसिद एक बन में धूर कट नाम के एक मुनी रहते थे ये उसका तरुइमा था सीधा सीधा अब वो बच्भण का उबना बसो बच्भण में तो शराड़ते होती हैं ना कुछ ने कुछ रहाई उसमें डावाद शुरु करते है नगलॺ तूर करता आपका शुरू क बच्पन की बात थी लेकिन मैं यहां पर मैंने संस्क्रित को गरहन करना शुरू किया सारी किताबें जो मिली पहड़ाली जो जहां से मिली जिस स्टार पर मिली जिस जगें मिली साप पहड़ाली अब एक चेश्टा उस्पन हुई कि वही सही चीज जानना चाहिए और जब सब को गरहन किया तो मालूम हा कि एकी ब्रह्म की उपासना सारे धर्म बताते हैं एकम ब्रह्म दुत्यों नास्ते ने ना नास्ते किंचन पूरे ब्रह्मान का मालिक एकी प्रमेश्वर है दूसरा कोई नहीं था नहीं है नहीं होगा किंचन किंचा भर भी नहीं एकम एवं अद तियम वो प्रभू अकेला है कोई दूसरा उसका भागीदार नहीं तो जब आप रामचरित मानस पे आए तो फिर क्या अच्छा लगा अब रामचरित मानस की एक दो कड़ियां आपको सुनाएंगे उर्दू में ये लिखा है पंडित ब्रिज नराइन चक्बस लखनवी ने जी बिल्कुल बड़ा बड़ा नाम है नराइन चक्बस लखनवी वो लिखते हैं वर्यादा पुरुष्चोतम सी रामचरित की जीवनी में कि रुखसत हुआ वो बाप से लेकर खुदा का नाम और राहे वफा की मंदिले अवल हुई तबाम जब जाने लगें वर्यादा प के आग्या का पारण करने जा रहे हैं और माता को जो आपने सोतेली माता को जो आपने वचन दिया उसको पूरा करने जा रहे हैं आपका आखरी दर्सन करने आए हैं तो उस वक्त का दर्सन को लिखते हैं कि रुखसत हुआ वो बाप से लेकर खुदा कह नाम और राहे वफा की मंजिले अबल हुई तमाम पहली मंजिल खतम हुई और बाप चाह गया लिए और वनमास खिली जा रहे हैं और जब माता जी चेपास गए तो उनसे जब पूछना चाहा तो उसमें लिखते हैं कि माता कोशल्या जी सिर्फ देखती रही और जब उसे पूछा उनसे लिए तो केंडल जी कि मैं खुश हूँ फूंग दे कोई स्थ तो ताश को अब तुम ही नहीं तो आग लगाउंगी राज को जब तुम ही नहीं तो आग लगाउंगी राज को चाहा आज भी कोई बेटा इतने बड़ी सल्तनत को ठोकर मार कर और पिता क्या अग्या का पालन करने के लिए तयार है यह वचल दिया है श्री राम चंजी ने यह वचल दिया है पूरी दुनिया को कि देखो अगर पिता कहे तो राज को भी ठोकर लगा दो उस जमाने में यह था कि बड़ा बेटा वही उत्राविकारी होता था सब चोड़ के चले गए क्या भी कोई कि अभाई साहब के बाद को सुन करके हमारे चजाजान की भाई साहब को पुराविन की बाद को सुन करके यह जो सत्वाइस तारीक का जो कारिक्रम हो रहा इसमें अब राजीनीत ना की जाये चुकि मैं अभी भी एस्प्रेश कर देना चाहता हूं कि जो आचारी और योगी सब मेरा नाम रभीन कुहार सुकुला था तो वही मैं देख रहा था हूँ जलधार बह रही है और शायद निशाद राज ने भगवान के जब चरण पकारे होंगे तो शायद यही रहा होगा द्रश्याद निशाद राज ने यही पूचा जब गए जो उत्रागिकारी हुए थे और तलास करते गार निशाद राज ने पूचा प्रभू आपको कहने कि अपने भाई को ढूड़ने परजी परजी ने का तो कहने भाई को ढूड़ने के लिए पूरी फोज लेके आए हो अब फोज अब इसके माने तो आप उनका बिल्कुल खाकमाही करने आओकान नहीं अपने भाई को लेने आए हैं अगर वो नहीं गए तो अम उनके चरौण के जो उनके चरौण में जो चीज है खाऊं उसी को ले जाके रखेंगे सिंगातन में फिर राज करेंगे तो कि मेरा राम चरि सुस्यदकाना करवن करें विडिनाना आनन्न दहीं टकल रस होगी विनमारी वक्तावर्ज़ोगी एक राम हे घर घर लेạn एक रम है द्रसत बेटा और एक रआम है जगत में पर्चारा एक राम है जगशे नियारा और उस राम को कब याद करते हैं उस राम को याद करतें जा मतलव मर्यादा पुरषोतम सिर्راम्षि की जो पूजय हो अर्चना उपातरा करते थे जिस रॉम की वही राम सत्ट है। उसको जो जान ले उसका जीवन से ले ये जीवन प्रभू ने ये जीवन प्रभू ने दिया है जीवन दिया है संदर बनाने के लिए ये जीवन इसलिए नहीं दिया की बेर्थ कर ले अरेपिक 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 डिपार्टमेंट के भी प्रफ सर मौझूद है कहना चाहेंगे कुछ इनके बारे में ये मैं कहना चाहता हूँ मैं एक बार बताना चाहता हूँ कि इसमें जितने सारे लोग मौझूद है आप लोगों ने सुना होगा किसी मदार पर किसी नेक शुब काम के लिए फातिहा होती है पुरान का पहला अशलोग ज हमारे चचा से सुन लिए तो कोई फर्क नहीं है सा घंदिसमें हैं सात समय फर्क lli नहीं आती है जिसको अरभी आ جाए और इसको संस्कृत भी आ जाए वह मारे चचा सरह होगा इसलिए हर संसर्फ को चाहिए कि वह अरभी और वर थे दोन दोनों पढ़े, तब उस समझ तो नात्मक अध्यन करें, तब वो अध्यन करेंगा, हमारे लखनो इन्वेस्टी में एक सो साथ साल पहले लखनो इन्वेस्टी को सब जानते हैं, कैनिंग कॉलेज को कम लोग जानते हैं, उसमें औरियंटल स्टडीज इन अरभिक परिशियन औ दोला किया था, और पंडित और मौलाना साथ में बैट करके एक दूसरे को ग्यान बाटते थे, वही ग्यान की दरुवत है, और आज वही बाईस तारीक में होने जा रहा है, क्या बात है, ये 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 है दानिश्वर लोगों की बात, ये बात, अच्छी बात है, जो समझ हूँ, मैंने किसी कोई बुराई नहीं करना है, लेकिन मैंने ऐसा पॉजिटिव और सोच, ऑन दा स्पार्ट, देखने वाला नहीं देखा, मेरे डिपार्टमेंट में इंग्लिश का टीचर एक सो साथ साल में नहीं मिलाता, पिछले साल फैसला भी आया, और मुझे टीचर मिल गया, बहुत अच्छी बात, बहुत बहुत शुक्रिया, तैंकिस सो मच, लेकिन आपके बाहरम सुनाएंगे हमें, दोश है, आपके शान में, अले असा बारे में, बतर ना चीज में किनरे, क्या है, लोगों को सेवा दे रहे हैं आप, और इतनी तगोदो और नहनत कोश कर रहे हैं, शिला तो असल वो परभू देगा परमेश्वर, इनसान कुछ नहीं दे सकता, इनसान तो तालियां वीट के वावा कर देगा, हम दो शेर आपको सुनाते हैं, आपके सामने, इर्शाद, और सुनी आप, अभी इस तरफ न निगाह कर, मैं गजल की पल के सवार ल अभी इस तरफ न निगाह कर, मैं गजल की पल के सवार लू, मेरा लफज लफज, हो आईना, तुझे आईने में उतार लू, हो आईना, तुझे आईने में उतार लू, मैं तमाम दिन का ठका हुआ, तमाम शब का जगा हुआ, जरा ठहर जा, इसी मोड़ पर, तेरे साथ शाम गुघुझा, ये 72 साल के आवाँए, अब 18 साल में कैसा रहोगा, तचाए के साथ, ये लखनौ का अंदास है, हुज़ूर, ये लखनौ का अंदास है, जिसमें चोहल भी है, संजीन्गी भी है, इल्मी है और इसके साथ साथ बहुत कुछ सीखने के लिए सबक भी है जी अब हमारे इस जगे जो ये पॉलिकल लीडर्स है जो हड़ी डाल दो तो खूब लड़ते हैं अगर अगर कहीं छीरा ककड़ी और कोई चीज डाल दो तो नहीं रणेंगे हड़ी पर लणेंगे उनके वारें भी दो शेर से जो बहुत बहुत दिर्शाद ये अदा भी ऐसा की वाह क्या निराली है ये अदा भी ऐसा की वाह क्या निराली है एक जाम छलका है और एक जाम खाली है मालदार मालदार होता जा रहा है वो गरीब गरीब होता जा रहा है वारे देश के चलाने वाले लोग अद दूसरा भी शेर सुन लिजे इसके ताद जखम पता पता है और दर्द डाली डाली है हर तवका परिशान हर आदमी परिशान हर घर में परिशानी जखम पता पता है और दर्द डाली डाली है ए मेरे चमना खिल कौन तेरा माली है सब परिशान है मगर कोई इस परिशानी की जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है